नमस्कार दोस्तों, BCD Tech के इस भाग में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, एक डिजिटल वेइंग स्केल कैसे वर्क करता है, आइए देखते हैं। दोस्तों, डिजिटल वेइंग स्केल आजकल आपको हर जगह देखने को मिल रहा है, सुपरमार्केट्स में, दुकानों में, जिम में, अपने बाथरूम में। तो फिलहाल इस टाइप के जो वेइंग स्केल होते हैं ये वर्क कैसे करते हैं, आपको पहले तो मैं बता देता हूँ एक मैकेनिकल स्केल कैसे वर्क करता है। दोस्तों वो हुक्स लॉ पर वर्क करता है, उसमें दोस्तों डायरेक्टली फोर्स मेजर की जाती है। बट दोस्तों इस डिजिटल जो स्केल है इसमें दोस्तों जो फोर्स मेजर की जाती है वो डायरेक्टली नहीं की जाती। यहाँ पर दोस्तों कोई एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्जन नहीं है। यहाँ पर दोस्तों जो प्रिंसिपल है वो काफ़ी डिफरेंट है। तो दोस्तों इस वेइंग स्केल को समझने के लिए मैं पहले इस वेइंग स्केल को खोल देता हूँ। दोस्तों यह है एक डिजिटल Weighing Machine के पार्ट्स, बैटरी है, एक माइक्रो कंट्रोलर है और साथ में एक है सेंसर। तो ऑब्वियसली दोस्तों सेंसर पार्ट is important. यहाँ पर मैं बता देता हूँ जो सेंसर होता है दोस्तों ये आपके तीन टाइप के आते हैं, क्लास डी, क्लास एफ और क्लास के। और जनरली दोस्तों क्लास डी ही आपका यूज़ होता है डिजिटल स्केल में। और फिलहाल देखा जाए क्लास डी में आपको चार वायर्स मिलेंगी। तो दोस्तों ये एक तरह से यहाँ पर strain gauge base weighing scale है। मैं आपको बता देता हूँ कि स्ट्रेन गेज वेइंग स्केल क्या होता है। दोस्तों इस टाइप की जो Weighing Machine होती है उसके अंदर क्या होता है, एक सबस्ट्रेट ली जाती है और ये आपकी इलास्टिक सबस्ट्रेट है। हालांकि मैं यहाँ पर पेपर यूज़ कर रहा हूँ इलस्ट्रेशन के लिए, बट दोस्तों ये एक तरह से इलास्टिक होती है, जैसे कि आप गुब्बारे का बाहर का कवर ले लीजिए तो बिल्कुल उसी टाइप की होती है। और इसके ऊपर एक डक्टाइल मेटल की लाइनिंग बनाई जाती है। तो फिलहाल ये जो लाइनिंग जो यहाँ पर बना रहा हूँ ये किसी भी टाइप की हो सकती है, बट यहाँ पर मैं आपको एक तरह से इस टाइप की अरेंजमेंट बता रहा हूँ। तो फिलहाल दोस्तों क्या होता है, इनिशियली इन दोनों पैड्स के ऊपर, क्योंकि ये मेटल है तो इन इन दोनों पैड्स के ऊपर कोई ना कोई रेजिस्टेंस आपको देखने को मिलेगा। मे बी दोस्तों ये आपका बहुत कम हो सकता है, मतलब दो या तीन ओम मान लेते हैं। जब दोस्तों इस पर आप प्रेशर लगाते हो, जैसे कि आपने इसको ऐसे खींचा, तो क्या होता है, ये लाइन्स होती हैं पतली हो जाती हैं और लंबी भी हो जाती हैं। फिलहाल उस केस में जो रेजिस्टेंस होता है वो आपका बढ़ जाता है। जबकि दोस्तों आप इसको कंप्रेस करोगे, अगर इसको ऐसे दबाओगे, फिलहाल क्या होगा, ये जो लाइन्स होंगी ये कंप्रेस हो जाएंगी, छोटी हो जाएंगी और साथ ही में दोस्तों ये मोटी भी हो जाएंगी, और उस केस में जो रेजिस्टेंस होगा इन दोनों पैड के ऊपर वो आपका कम हो जाएगा। इसमें कितना रेजिस्टेंस यहाँ पर वेरी किया है ये डिपेंड करता है कि आपने इस शीट को कितना स्ट्रेस या कितना कंप्रेस किया, और यहाँ पर जितना ये रेजिस्टेंस इंक्रीज या डिक्रीज करता है उसको हम लोग कॉरेस्पॉन्डिंग मेजर कर लेते हैं और उसी को हम लोग यहाँ पर दोस्तों कन्वर्ट कर देते हैं वेट में। यहाँ पर दोस्तों इसका रेजिस्टेंस मेजर करने के लिए हम लोग एक व्हीटस्टोन ब्रिज फॉर्म करते हैं। तो होता है क्या दोस्तों, इस स्ट्रेन गेज को आप लोग एक किसी बेस पर लगा देते हैं और फिलहाल ये बेस आपका स्ट्रेच करता है जब आप इस पर लोड डालते हो, और डिपेंडिंग अपॉन your load इसका रेजिस्टेंस वेरी कर जाता है, और रेजिस्टेंस कितना वेरी कर जाता है ये आपका ये व्हीटस्टोन ब्रिज आराम से यहाँ पर मेजर कर लेता है। इसकी जो आउटपुट होती है वो ओपैम्प पे चली जाती है और माइक्रो कंट्रोलर इसको रीड आउट करके यहाँ पर आपको वेट बता देता है। तो फिलहाल यहाँ पर ये जो स्ट्रेन गेज है, जरूरी नहीं दोस्तों यहाँ पर मैंने एक दिखाया है, इन आर्म में से मे बी आपकी चारों के चारों आर्म में स्ट्रेन गेज लगा हो सकता है, मे बी आपकी दो आर्म्स भी हो सकती है, मे बी तीन भी हो सकती है, और जनरली दोस्तों सिर्फ एक ही होती है। तो फिलहाल जितने ज़्यादा दोस्तों यहाँ पर स्ट्रेन गेज होंगे उतने ज़्यादा यहाँ पर एक्यूरेसी होगी।
अब दोस्तों इस प्रैक्टिकल डिवाइस पर आ जाते हैं। इस प्रैक्टिकल डिवाइस में ये पूरा का पूरा व्हीटस्टोन ब्रिज यहीं पर फैब्रिकेट कर दिया जाता है, क्योंकि यहाँ पर जो वायर यूज़ करें उनका भी रेजिस्टेंस बीच में आ जाता है। तो फिलहाल इसको नलीफाई करने के लिए बिल्कुल व्हीटस्टोन ब्रिज को ऊपर ही हम लोग फैब्रिकेट कर देते हैं, चिपका देते हैं। एक्रेलाइट लगा रखा है दोस्तों इसके ऊपर, तो एक्रेलाइट के नीचे आपका ये पूरा का पूरा व्हीटस्टोन ब्रिज है। तो दोस्तों यहाँ पर डिपेंडिंग अपॉन your load, कितना आपने यहाँ पर लोड डाला और फिलहाल उस हिसाब से ये जो मेटल प्लेट है वो स्ट्रेच करेगी, और जितना ये स्ट्रेच करेगी उस हिसाब से इसके ऊपर लगा हुआ स्ट्रेन गेज स्ट्रेच करेगा, और यहाँ पर दोस्तों जितना स्ट्रेन गेज स्ट्रेच करेगा उतना ही यहाँ पर इसका रेजिस्टेंस घटेगा, और यहाँ पर इसी रेजिस्टेंस को मेजर करके कैलकुलेट कर लेते हैं कि इस आर्म के ऊपर कितना वेट पड़ा हुआ है। तो फिलहाल दोस्तों ये है एक D type strain gauge base weighing machine की प्रिंसिपल। दोस्तों इसी टाइप से एफ टाइप और के टाइप के जो स्ट्रेन गेज है वो भी वर्क करते हैं, बट दोस्तों उस केस में यहाँ पर फ्रीक्वेंसी को यूज़ किया जाता है, जबकि दोस्तों यहाँ पर के टाइप में टेक्नोलॉजी काफ़ी डिफरेंट है और वो काफ़ी स्लो भी है। दोस्तों इसके सिवाय एक और स्ट्रेन गेज जो कि अभी मार्केट में आया नहीं बट इन फ्यूचर में आ सकता है, वो काफ़ी पॉपुलर हो सकता है। उसका जो प्रिंसिपल है वो वर्क करता है इस पीजो इलेक्ट्रिक स्पीकर के ऊपर। तो यहाँ पर दोस्तों आप पीजो इलेक्ट्रिसिटी को भी यूज़ कर सकते हो वेट को मेजर करने के लिए। उस केस में दोस्तों आपकी चार वायर नहीं आएंगी, उस केस में सिर्फ आपकी दो ही वायर आएंगी। उसमें जैसे कि आपको पता है अगर आप पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल को स्ट्रेच और स्ट्रेन करते हो तो फिलहाल इलेक्ट्रिकल फील्ड उसके अक्रॉस जनरेट हो जाती है। वो इलेक्ट्रिकल फील्ड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है कि आपने उसको कितना स्ट्रेस या स्ट्रेन किया, और यहाँ पर डायरेक्टली उस वोल्टेज को मेजर करके हम लोग वेट को कैलकुलेट कर सकते हैं। बट दोस्तों ध्यान रखना यहाँ पर आपको रेफरेंस लेना पड़ेगा, मतलब कि आपको इनिशियली एक किलो के वेट के साथ अपनी रीडिंग को लेना पड़ेगा, उसी के बाद आप अननोन सब्सटेंस का वेट मेजर कर पाओगे, जबकि आपको रेफरेंस की जरूरत नहीं पड़ती है इस strain gauge base weighing machine के अंदर। तो यहाँ पर दोस्तों टेक्नोलॉजी में डिफरेंस है, बट उसकी जो एक्यूरेसी होगी दोस्तों वो इसके मुकाबले काफ़ी अच्छी होती है और फिलहाल वो ज़्यादा यहाँ पर ड्यूरेबल है। बट दोस्तों ये चीप एंड रिलायबल टेक्नोलॉजी है, काफ़ी सस्ती है और आराम से आपको इस टाइप का जो Weighing Machine है आपको डिपेंडिंग अपॉन कि आप कितनी रेंज वाला ले रहे हो उसके हिसाब से 100-200 से लेके आपको यहाँ पर हज़ार डेढ़ हज़ार रुपये तक का भी मिल जाएगा। बट दोस्तों प्रिंसिपल सबके अंदर यही है, स्ट्रेन गेज लगी है इसके अंदर और स्ट्रेन गेज कितना स्ट्रेच या कंप्रेस कर रहा है डिपेंडिंग अपॉन that यहाँ पर वेट को मेजर किया जाता है। तो दोस्तों ये रहा डिजिटल Weighing Machine और इसका वर्किंग प्रिंसिपल। तो फिलहाल आपको अब पता चल गया कि कैसे एक डिजिटल Weighing Machine वर्क करती है। तो फिलहाल इसके बाद दोस्तों आपसे अगर कोई सवाल पूछता है कि डिजिटल Weighing Machine कैसे वर्क करती है, तो मुझे लगता है कि आपको अब इसका जवाब मिल गया होगा। तो फिलहाल इसी के साथ मैं अब इस Video एपिसोड को यहीं पर समाप्त करने जा रहा हूँ। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।